हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Worksheet 41 को डिस्कस करेंगे। हमारा चैप्टर है 9, बल तथा गति के नियम। आज हम गति के तीसरे नियम की बात करेंगे। जैसा हमने अपनी पिछली Worksheet में देखा था कि बल हमेशा जोड़े में रहता है और विपरीत दिशा में होता है, लेकिन वस्तुएँ दो अलग-अलग होती हैं जिन पर कि यह बल कार्य करता है। पर ऐसा क्यों होता है, तो इसको हम देखेंगे अपने तीसरे नियम पर, क्योंकि ये तीसरे नियम पर आधारित है। और तीसरा नियम क्या कह रहा है कि जब एक वस्तु दूसरी वस्तु पर बल लगाती है तो दूसरी वस्तु भी पहली वस्तु के ऊपर वापस बल लगाती है। यानी कि यहाँ पर दो विरोधी बल हैं, उनकी मात्रा बराबर है लेकिन दिशा विपरीत होती है। तो पहले बल को हम कह रहे हैं क्रिया और दूसरे बल को हम कह रहे हैं प्रतिक्रिया। जैसे एग्जाम्पल हम देखते हैं, मान लो ये एक दीवार है, इस दीवार के ऊपर जैसा आप खेलते हैं तो आपने ये बॉल फेंका, तो जब आपने बॉल उसके ऊपर फेंका तो ये क्या हुई कि इस बॉल ने इस दीवार के ऊपर एक बल लगाया, जिसको हम क्या कह रहे हैं, बॉल ने क्या किया, क्रिया की, और बदले में इस दीवार ने इस बॉल के ऊपर बल लगाया, जिसको कि हम कह रहे हैं प्रतिक्रिया। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दो बल लग रहे हैं, एक है क्रिया और दूसरा है प्रतिक्रिया, लेकिन इनकी दिशा, इनका जो मैग्नीट्यूड है वो कैसा है, वो बराबर है, लेकिन इनकी मैग्नीट्यूड या, या मात्रा इनकी दोनों की बराबर है, लेकिन दिशा हम देख रहे हैं, दिशा दोनों की विपरीत है। तो इस तरह से ये जो बल लग रहा है ये हमारा गति का तीसरा नियम कहलाता है। और अगर हम दूसरे और उदाहरण देखें तो जैसे आप बॉल से खेलते हो या फुटबॉल है, जब हम उसको किक करते हैं तो क्या होता है, किक करने पर फुटबॉल दूर चली गई, लेकिन फुटबॉल ने भी क्या किया, हमारे पैर पर प्रतिक्रिया बल लगाया, जिससे पैर पे चोट आई या हमें दर्द महसूस हुआ। अब इसके अलावा और एग्जाम्पल हम देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि ये गति का तीसरा नियम जो है वो क्या कह रहा है कि प्रत्येक क्रिया के समान एवं विपरीत प्रतिक्रिया होती है और ये दो विभिन्न वस्तुओं के ऊपर कार्य करती है। यहाँ पर अब हम एक उदाहरण देख रहे हैं कि ये मान लो एक टेबल की साइड है या दीवार है जिसके ऊपर हमने एक स्प्रिंग बैलेंस ए को जोड़ रखा है और इस ए के साथ हमने दूसरा स्प्रिंग बैलेंस बी को जोड़ दिया। जब हमने ए को खींचा तो क्या हुआ कि ए ने बी के ऊपर बल लगाया, जिसको हम कह रहे हैं क्रिया, और बी ने भी ए के ऊपर बल लगाया, जिसको हम कह रहे हैं प्रतिक्रिया। और अगर इस तुला के अंदर अगर आप देखोगे तो दोनों में, दोनों पैमाने में रीडिंग सेम है। तो सेम रीडिंग क्या दर्शा रही है कि इसके अंदर जो है जितना बल लगा या जितनी क्रिया ए ने बी पर की, उतनी ही प्रतिक्रिया बी ने ए पर की। तो ये क्रिया और प्रतिक्रिया बल दोनों बराबर हैं। अब और एग्जाम्पल्स अगर हम तीसरे गति के नियम के अपने दैनिक जीवन में उपयोग देखें तो जब हम कोई भी खेल खेलते हैं, आपस में टकरा जाते हैं और टकराने पर चोट लगती है तो दो व्यक्ति होते हैं आपस में, एक क्रिया बल लगा रहा है तो दूसरा प्रतिक्रिया बल। तो इसीलिए यहाँ पर टकराने पर क्या हो रहा है, चोट लगना स्वाभाविक है। सेकंड हम देखते हैं कि चलना चलना भी एक गति के तीसरे नियम पर आधारित है कि जब हम चलते हैं तब क्या हो रहा है कि जो पैर है वो बल लगा रहा है ज़मीन के ऊपर और आगे पीछे की तरफ भी उसको ज़मीन को धकेल रहा है। उसी तरह से जो पृथ्वी है वो पैर के ऊपर बल लगा रही है और उसकी दिशा कहाँ है, आगे की दिशा में। तो इस तरह से जो है गति का तीसरा नियम हमें हेल्प कर रहा है आगे बढ़ने में ही, आगे चलने में। एक और एग्जाम्पल अगर हम देखें तो बंदूक से गोली छोड़ने पर बंदूक का प्रतिक्षेपण। चौथा है रॉकेट जब ऊपर उठ रहा है तो रॉकेट किस कारण से ऊपर उठ रहा है कि यहाँ पर जब रॉकेट से जो गैस निकल रही है वो गैस क्या कर रही है, उसको रॉकेट को ऊपर की तरफ धकेल रही है या ऊपर की तरफ बल लगा रही है उसके ऊपर, जिससे रॉकेट ऊपर की दिशा में मूव करता है। नेक्स्ट अगर हम देखें एग्जाम्पल, नाविक का आगे की ओर कूदना, यानी कि किनारे के ऊपर जब नाविक आता है तो उसका पैर क्या कर रहा है, नाव के ऊपर बल लगा रहा है, जिससे नाव पीछे की ओर जा रही है और नाव जो बल लगा रही है व्यक्ति के ऊपर, उसके कारण वह आगे की दिशा में जाता है। तो एक बल क्रिया है और दूसरी बल प्रतिक्रिया। अगला उदाहरण अगर हम देखें तो ट्रैम्पोलिन के खेल में कूदना और वापस उछलना, ये भी गति के तीसरे नियम का एक उदाहरण है। और सातवां उदाहरण है कि गति गेंद को जब हम दीवार पर मारते हैं, जो अभी Worksheet के प्रारंभ में मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था, तो वो भी एक एग्जाम्पल है गति के तीसरे नियम का। अब एक बार हम इनके क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि गति का तीसरा नियम लिखिए। अभी जैसे हमने देखा गति का तीसरा नियम क्या है कि जब एक वस्तु दूसरी वस्तु पर बल लगाती है तो दूसरी वस्तु भी पहली वस्तु पर बल लगाती है। दोनों विरोधी बल की मात्रा कैसी है, बराबर है, लेकिन विपरीत दिशा में होती है। एक अगर क्रिया बल है तो दूसरा प्रतिक्रिया बल होता है। सेकंड क्वेश्चन हम देखें कि यदि कागज हमारे द्वारा पेन पर लगाए बल का विरोध नहीं करता तो क्या हम कभी लिख पाते? हम नहीं लिख पाते, क्योंकि जो कागज़ है वो भी पेन के ऊपर विरोधी बल लगा रहा है और उसी के कारण हम लिख पाते हैं। अगर वो विरोधी बल ना हो तो हम लिख नहीं पाएंगे। तो यहाँ पर भी गति का तीसरा नियम लागू होता है।
थर्ड क्वेश्चन अगर हम देखें, एक सैनिक राइफल से गोली दागने से पहले राइफल के कंधे को कंधे से क्यों सटा लेता है? कंधे से वो इसीलिए सटा लेता है ताकि जो है वहाँ पर उसे चोट ना लगे, क्योंकि जब राइफल से बुलेट आगे की तरफ जाती है तो उसी उतना ही बल उस राइफल को पीछे की तरफ लगता है और कंधा क्या कर रहा है, कंधा उस राइफल को सपोर्ट कर रहा है जिससे कि कंधे के ऊपर चोट ना लगे। फोर्थ क्वेश्चन अगर हम देखें तो दैनिक जीवन में गति के तीसरे नियम के कोई तीन प्रयोग लिखें। तो अभी जैसे हमने देखा तीन प्रयोग क्या हुआ, पेन का चलना, हाँ लिखना या ज़मीन पर पृथ्वी के ऊपर चलना, तो ये सारे एग्जाम्पल्स जो हैं वो किसके हैं, दैनिक जीवन में। और अगर या हम कोई भी खेल खेलते समय वहाँ पर भी गति का तीसरा नियम अप्लाई हो रहा है, या अगर कोई भी वस्तु हमने टेबल के ऊपर रखी है तो वह वस्तु क्या कर रही है, वहाँ पर भी क्रिया और प्रतिक्रिया बल लग रहा है। जैसे आप अगर कहीं पर बैठे हैं मान लो आप, तो वहाँ पर भी क्या, अगर आप ज़मीन पर बैठे हैं तो पृथ्वी आपके ऊपर बल लगा रही है और उतनी ही मात्रा में आप पृथ्वी के ऊपर बल लगा रहे हैं, तो यहाँ पर भी दो क्रिया बल और प्रतिक्रिया बल लग रहा है। तो अब अगर क्रिया और प्रतिक्रिया बल नहीं होगा तो क्या होगा, आप उस वस्त उस जगह पर बैठे हैं तो आप वहाँ बैठ नहीं पाएंगे और जो है आप अपनी एक जगह पर स्थायी नहीं रह पाएंगे, है ना। और तो ये अलग-अलग एग्जाम्पल हैं और, और भी आप अगर आसपास अपने देखें तो दैनिक जीवन में बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपको देखेंगे। तो इस नियम को आप ध्यान में रखते हुए अपने आसपास और खोजिए कि कहाँ पर हम गति का तीसरा नियम प्रयोग में ला सकते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन अगर हम देखें, गति के तीसरे नियम की मदद से हमें चलने की प्रक्रिया को समझाएं। जैसा कि अभी यहाँ पर हमने देखा था कि जब हम चलते हैं तब क्या होता है, है ना, कि एक क्रिया बल लग रहा है। क्रिया बल क्या हो गया कि जो हमारा पैर है वो क्या कर रहा है, पृथ्वी को पीछे की तरफ, नीचे और पीछे की तरफ धकेल रहा है, और उतनी ही मात्रा में पृथ्वी क्या कर रही है, आपके पैर को आगे और ऊपर की दिशा में बल लगा रही है। तो ये आपको मदद कर रहा है आगे की तरफ बढ़ने में। तो आपने क्या किया, आपने क्रिया बल लगाया और पृथ्वी ने उतनी ही मात्रा में प्रतिक्रिया बल लगाया। दोनों बल कैसे हैं, मात्रा में बराबर है लेकिन विपरीत दिशा में है। तो होप स्टूडेंट्स ये Worksheet आपको क्लियर होगी। इसके ऑल द फाइव क्वेश्चंस आशा है आपको समझ में आ गए होंगे और इसको और uh, अपने आसपास और एक्सप्लोर करें और देखें कि कहाँ पर हम गति के तीसरे नियम को लागू कर सकते हैं। And thank you for watching this video.